हेलो दोस्तों, मार्केट में आप देख रहे होगे दो दिन से गिरावट हो रही है। ये वीडियो मैं कल ही बनाने वाला था, ठीक है, थोड़ा चेताने वाला था, बट स्टिल आज यहाँ पर टाइम मिला है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आज भी यहाँ पर मार्केट में गिरावट हुई है। कल देखोगे तो कल भी यहाँ पर एक मार्केट में गिरावट होती हुई नजर आई थी। तो यहाँ पर एक टॉप बनाने के बाद एक गिरावट होती हुई नजर आ रही है। तो क्या बेच देना चाहिए, क्या खरीद लेना चाहिए, गिरावट के पीछे का रीजन क्या है, वो भी तो एक रीजन होगा ना जिसकी वजह से गिरावट हो रही है। वो सब चीज हम यहाँ पर बातें करेंगे। बट बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े, जाने की क्या रीजन है उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें, चीजों को सीखे। सीखने का तरीका वीडियोज है, ओके, अब और वीडियोज भी अपलोड हो रही है, जाके उन्हें देखिएगा, चीजों को सीखिएगा, पूरा आइडिया आएगा। इसके अलावा आपको पता है हमारा व्हाट्स हमारा आप सीखना चाहते हैं तो double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven नंबरों को सेव कर लीजिए और आप हमसे यहाँ पर कांटेक्ट कर सकते हैं और हमारे थ्रू यहाँ पर स्टॉक मार्केट का कोर्स कर सकते हैं। ओके, दुनिया का सबसे बढ़िया कोर्स मैं इसे कहूँगा, basics to advance technical research fundamental, एक ऐसी नॉलेज दी जाती है जिसके बेसिस पे आप यहाँ पर अच्छा खासा काम कर सकते हो। बीस हजार रुपए का कोर्स है, बाहर जाके करोगे तो एक डेढ़ लाख रुपए का, और वो भी यहाँ पर उस तरीके की नॉलेज नहीं मिलेगी जो मैं यहाँ पर आपको देख के देने की चेष्टा और जो बताने की कोशिश कर रहा हूँ। थ्री मंथ्स की hand holding strategy use in stock market, online note सब कुछ यहाँ पर दिया जाएगा और इस कोर्स को करने के बाद किसी मार्केट में काम करेगा, पैसा यहाँ पर बनेगा। WhatsApp group है, बारह सौ रुपये पर मंथ पे करके यहाँ पर WhatsApp group में ऐड हो सकते हो। और किसी को अगर साथ में काम करना है तो वो क्या कर सकता है, वो सिंपली इन नंबरों पर यहाँ पर कॉन्टेक्ट कर सकता है। और पोर्टफोलियो साइज लगभग तीन लाख या उससे ऊपर होना चाहिए, दस लाख, पचास लाख, एक करोड़ जितना भी हो, फिर वो यहाँ पर हम बातें कर लेंगे। तो इन नंबरों पर कॉन्टेक्ट करिए, साथ में काम करिए, चीजें अपने आप समझ में आएगी कि यहाँ पर पता कैसे हम वीडियोस बनाते हैं और उसके बाद चीजें भागती हुई नजर आती है, ठीक है, वो उसी हिसाब से आपको यहाँ पर शेयर भी बताए जाते हैं और सब कुछ यहाँ पर पता चलेगा। तो आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर रहे थे कि मार्केट में गिरावट हो रही है, दो दिन से ज्यादा यहाँ पर सीवर गिरावट होती हुई नजर आ रही है। मार्केट डेढ़ सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, दो सौ, तीन सौ, तीन सौ पॉइंट यहाँ पर गिरता हुआ नजर आ रहा है। तो रीजन क्या है कि यहाँ पर इतनी बड़ी गिरावट हो रही है, उससे रिलेटेड हम यहाँ पर बातें करेंगे। सबसे पहले रीजन की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर परसों के दिन यहाँ पर इवनिंग में या कल कह लीजिए, यहाँ पर एक न्यूज आई थी कि Fitch downgrades okay US credit rating from triple A to double A plus. तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो जो यूएस की जो रेटिंग है कि ऑन द बेसिस ऑफ क्या इकोनॉमी की बात कर ले या और किसी बेसिस पे बात कर ले, तो उसमें यहाँ पर इनकी डेट सीलिंग वगैरह से रिलेटेड यहाँ पर प्रॉब्लम थी बीच में, आपने देखा होगा कि अमेरिका को यहाँ पर डेट चुकाना है, अच्छा खासा डेट यहाँ पर ले रखा है। तो यहाँ पर हम देखें उसके बेसिस पे जो अमेरिका की जो फिच है, ठीक है, उन्होंने सॉरी जो फिच है एक और रेटिंग से रिलेटेड, जैसे इंडिया में आप देखिए देखेंगे काफ़ी सारी रेटिंग एजेंसीज है, इसी तरीके से वहाँ पर भी है और उन्होंने यहाँ पर इसे डाउनग्रेड कर दिया है यहाँ पर ट्रिपल ए से डबल ए प्लस। इस वजह से क्या हो रहा है कि यहाँ पर मार्केट में ठहराव नहीं आ पा रहा है और मार्केट यहाँ पर गिरती हुई नजर आ रही है। और हमारी market already all time high पे चल रहे थे मोस्टली सारे इंडेक्स, तो उन्हें एक बहाना चाहिए था। डो जोन्स और नैस्डैक की बात करें, वो यहाँ पर इतने यहाँ पर एग्रेसिवली काम भाग नहीं रहे थे, बट अपने मार्केट भाग रहे थे, तो इस वजह से यहाँ पर थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग आ रही है और उसके बाद यहाँ पर चीजें भागेगी। सबसे पहली बात जो ये इस बार हुआ है, लास्ट टाइम भी हुआ था 2011 में, तो उस केसेस में क्या हुआ था, जो डो जोन्स थे लगभग पाँच परसेंट यहाँ पर गिरते हुए नजर आए थे और उसके बाद एक अच्छी खासी रैली दो तीन साल तक चली थी। तो यहाँ पर ये समझिए कि अभी रैली जस्ट शुरू हुई है, ठीक है, जो ये करेक्शन है वो बीच में आते रहेंगे और चीजें यहाँ पर भागती रहेंगी, बट ये करेक्शन कहाँ पर जाके थमेंगे उससे रिलेटेड हम बातें करेंगे। सबसे पहले अमेरिकन मार्केट को देख लेते हैं, तो यहाँ पर देखिए कल के दिन में लगभग 348 पॉइंट ये गिरा था डो जोन्स, ओके। और यहाँ पर अगर हम देखें तो अगर ये आज के दिन भी गिरता है तो सीधे सपोर्ट यहाँ पर कहाँ नजर आता है, सीधे सपोर्ट नजर आता है लगभग लगभग पैंतीस हजार के आसपास, ठीक है। तो यहाँ पर और गिरावट दिखाई देती है और अगर यहाँ से भी गिर गया तो सीधे यहाँ पर सपोर्ट नजर आता है हमें यहाँ पर चौंतीस हजार पाँच सौ। तो एक अच्छी खासी गिरावट हो लेगी और उसके बाद चीजें को ऊपर जाना ही जाना है, इसमें कोई दोहराई नहीं है। क्यों? क्योंकि अगर हम बात करें डो जोन्स की, तो डो जोन्स यहाँ पर इसका जो हाई है लगभग लगभग सैंतीस हजार के आसपास है, ठीक है। तो इस रेंज तक तो इसे जाना ही जाना है, क्योंकि नेक्स्ट हम बात करें अपने इंडियन मार्केट की, वो ऑलरेडी ऊपर जा चुका है। इसके अलावा हम यहाँ पर देखते हैं नैस्डैक, ठीक है, जो उनका आईटी का इंडेक्स है जिसमें सारे के सारे बड़े-बड़े सौ कंपनीज यहाँ पर ट्रेड करती है, तो वो भी देखोगे तो यहाँ पर आपको पता चलेगी एक अच्छी खासी रैली जनवरी से लेके अभी तक लगभग 10,800 से लेके, ठीक है, 16,000 की यहाँ पर जर्नी तय करी है। तो अच्छी खासी जर्नी तय करने के बाद यहाँ पर आप देखोगे तो इधर भी एक गिरावट टॉप से यहाँ पर होती हुई नजर आई है। एक सपोर्ट नजर आता है मुझे यहीं पर ही, अगर यहाँ से चीजें रुक जाती है ओके, ठीक है, अदरवाइज यहाँ पर एक सपोर्ट है 15,209 का। ये एक जो सपोर्ट है ये सपोर्ट काफी बेहतरीन स्टॉक यहाँ पर सपोर्ट नजर आता है, बट अगर इसे भी यहाँ पर इसने तोड़ दिया तो याद रखिएगा कि ये मार्केट नैस्डैक लगभग चौदह हजार छह सौ सतहत्तर तक यहाँ पर आता हुआ दिखाई दे सकता है। अदरवाइज ये अगर रुक जाता है आजकल में, जो कि मुझे लग रहा है कि ये जो वीक है ये थोड़ा सा थोड़ा सा गिर सकता है मार्केट, उसके बाद यहाँ से बाउंस बैक होगा और जैसे ही यहाँ से बाउंस बैक होगा तो सबसे पहले टारगेट हमारे क्या है, हमारे टारगेट इसके ऑल टाइम हाई के हैं। ऑल टाइम हाई के बाद थोड़ा बहुत यहाँ पर गिरता हुआ जरूर नजर आएगा, बट ऑल टाइम हाई यहाँ पर दिखाता हुआ नजर आ रहा है। तो ये बीच में करेक्शन बीच में भी मैंने बताया था, देखिए यहाँ पर भी जब इसने टच किया था ये रेजिस्टेंस तो आया था, दोबारा यहाँ पर से थोड़ा सा होता गिरता हुआ नजर आया। तो डो जोन्स और हम बात करें नैस्डैक की तो थोड़ा थोड़ा गिरावट मुझे यहाँ पर नजर आती है, बट आज की मार्केट और देख लीजिएगा, ये वीक कंप्लीट होती है नेक्स्ट वीक से दोबारा एक रैली शुरू होती हुई नजर आ सकती है।
अब बात करते हैं इंडियन मार्केट की कि इंडियन मार्केट में क्या नजर आ रहा है, क्योंकि डो जोन्स की बात करें तो एक ही दिन गिरा है। नेस्डैक की बात करें तो यहाँ पर टॉप बनाने के बाद वो गिरता ही नजर आ रहा है, बट यहाँ पर निफ्टी की बात करें तो आप देखोगे कि एक टॉप इसने बनाया लगभग यहाँ पर आप देख सकते हैं उन्नीस हजार नौ सौ इक्यानवे रुपए, उन्नीस हजार नौ सौ इक्यानवे का यहाँ पर एक हाई बनाया, बीस हजार को टच नहीं कर पाया और उसके बाद से लगातार गिरावट और उन्नीस हजार तीन सौ इक्यासी और उन्नीस हजार दो सौ छियानवे तक यहाँ पर आ गया। यहाँ पर अगर आज के दिन में रुक जाता है जो कि एक सपोर्ट है, ठीक है, इसका जो लो है बारह उन्नीस हजार दो सौ छियानवे, ठीक है, अदरवाइज मुझे यहाँ पर सपोर्ट नजर आता है अठारह हजार नौ सौ तेरह, तो अठारह हजार नौ सौ तेरह के आसपास आके या तो यहाँ पर चीजें रुकेगी, ठीक है, या फिर यहाँ पर कहाँ पर चीजें रुक सकती है, फिर ये चीजें रुक सकती है इस वाले एरिया में, ठीक है, लगभग अठारह हजार पाँच सौ, तो अठारह हजार पाँच सौ और अठारह हजार आठ सौ, ठीक है, अठारह हजार नौ सौ ही मान के चलिए, ये तो मेन क्रिटिकल सपोर्ट है जो कि यहाँ पर आके ये चीजें रुकती हुई नजर आएगी। और उसके बाद यहाँ पर जो बाउंस बैक होगा, ठीक है, इसमें शायद एक महीना गुजर सकता है, ठीक है, थोड़ा गिरेगा, कंसोलिडेशन होगा, फिर इसके बाद यहाँ पर भागेगा। तो अगर मैं बात करूं तो अभी यहाँ पर अगस्त चल रहा है, तो अक्टूबर नवंबर तक ये शायद दोबारा बाउंस बैक करेगा और ये बीस हजार का लेवल भी यहाँ पर क्रॉस करता हुआ नजर आएगा। तो स्टे पॉजिटिव, ठीक है, बट बीच बीच में यहाँ पर करेक्शन होते रहेंगे, तो वो चीजें यहाँ पर समझनी है। अब बात करेंगे हम यहाँ पर जहाँ पर जिन सेक्टर्स में हम काम करते हैं एज वेल एज जिस इंडेक्स में हम काम करते हैं उससे रिलेटेड। बट उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को एट ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करो, चीजों को यहाँ पर सीखो, जितना चीजों को सीखेंगे उतना यहाँ पर पैसा बनेगा। और ये बेसिक्स टू एडवांस कोर्स है, WhatsApp group है, साथ में काम करने का मौका है, इन नंबरों पर कॉन्टैक्ट करें तो चीजें यहाँ पर समझ में आ जाएगी। अब बात करते हैं यहाँ पर स्मॉल कैप की। तो स्मॉल कैप की बात करें, स्मॉल कैप यहाँ पर इसने टॉप बनाया, मैं ऑलरेडी कह चुका हूँ कि जितने भी इंडेक्स है, निफ्टी ने अपना हाई निकाला, ठीक है, निफ्टी फिफ्टी ने as well as Nifty mid cap यहाँ पर अपना हाई निकल चुका है। बट यहाँ पर स्मॉल कैप की बात करें, स्मॉल कैप अपना हाई नहीं निकाला है, ठीक है, इसलिए आप देख रहे हैं कि निफ्टी में गिरावट हुई है, बस स्मॉल कैप में वो गिरावट नहीं हुई है। यहाँ पर कल जरूर स्मॉल कैप थोड़ा सा गिरा था, आज वहीं से ही ये दोबारा भागता हुआ नजर आया और एक सपोर्ट लेता हुआ नजर आया। निफ्टी में थोड़ी सी गिरावट हो सकती है, स्मॉल कैप में ना के बराबर गिरावट हो सकती है। अगर यह तोड़ा तो शायद ग्यारह हजार चार सौ रुपए का एक लेवल है, यहीं तक ये गिरेगा और उसके बाद बाउंस बैक करके इसका ग्यारह हजार यहाँ पर नौ सौ रुपए, नौ सौ के आसपास का एक लेवल है जो इसका हाई है, इसे इसे यहाँ पर इसे क्रॉस करना ही करना है। और इसके यहाँ बात देखोगे तो reverse cup with handle pattern यहाँ पर बनेगा और इसके जो टारगेट है, जब निफ्टी आगे भागेगी तो ये भी पीछे पीछे भागता हुआ नजर आएगा और यहाँ पर सोलह हजार के आसपास का टारगेट आ रहा है जो कि यहाँ पर अचीव होता हुआ नजर आएगा। तो निफ्टी स्मॉल कैप पॉजिटिव है, ठीक है, थोड़ा बीच बहुत बीच बीच में यहाँ पर गिरावट आती रहेगी, बट इस पर्टिकुलर इंडेक्स पे तो यहाँ पर पॉजिटिव रहना ही है और यहाँ पर पैसा जब मैं बात करता हूँ तो इसी इंडेक्स से यहाँ पर बनता हुआ नजर आएगा। मिड कैप की बात कर रहे हैं तो मिड कैप जैसे कि मैं ऑलरेडी बोल चुका हूँ कि स्मॉल निफ्टी फिफ्टी और मिड कैप दोनों हाईएस्ट एवर लेवल पे चल रहे हैं और मिड कैप तो सबसे ज्यादा चल रहा है। तो यहाँ पर देखिए मिड कैप भी यहाँ पर रिकवर हो चुका है, इसलिए आपने देखा होगा मेरा पोर्टफोलियो आज भी अगर मैं बात करूँ तो पॉजिटिव था। हमारे क्लाइंट्स का जो पोर्टफोलियो है वो भी आज पॉजिटिव था। कल जरूर थोड़ा बहुत गिरावट हुई थी क्योंकि सारे इंडेक्स ही गिर गए थे, सारा शेयर गिर गए थे, बट आज के दिन में पॉजिटिव था। बट जिसने निफ्टी फिफ्टी ली होगी, ठीक है, उनके पोर्टफोलियो यहाँ पर नेगेटिव होंगे। अब यहाँ पर से दोबारा अगेन यहाँ पर बात करूँ तो यहाँ पर थोड़ी सी गिरावट हो सकती है, ठीक है, ये थोड़ा सा इंडेक्स यहाँ पर गिर सकता है, बट स्टिल यहाँ से पॉजिटिविटी दिखाई दे रही है। जब यहाँ सब कुछ रिकवर होगा तो ये दोबारा एक नया हाई बनाता हुआ नजर आएगा, तो यहाँ पर भी पॉजिटिव ही रही है, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। इसके अलावा हम बात कर लेते हैं आईटी की, तो निफ्टी आईटी देख सकते हैं एक सपोर्ट पे चलता हुआ नजर आ रहा है। इसके लिए ये एक हर्डल है, तीस हजार पाँच सौ का एक लेवल है, जैसे ये क्रॉस करेगा ये दोबारा यहाँ पर इकतीस हजार पाँच सौ पे जाएगा, और इकतीस हजार पाँच सौ को जैसे ही क्रॉस करेगा तो निफ्टी आईटी का जो है इंडेक्स वो ऑल टाइम हाई पे जाता हुआ नजर आएगा, जो कि यहाँ पर दोबारा बहुत जल्दी यहाँ पर रैली आती हुई दिखाई देती है। निफ्टी बैंक की बात करें तो निफ्टी बैंक ऑलरेडी यहाँ पर करेक्ट हो गया, आज देख, देख सकते हैं एक सपोर्ट था, ओके, उस सपोर्ट को इसने टच किया और टच करके यहाँ पर ऊपर जाता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है। अगर यहाँ पर इसने तोड़ा तो दोबारा यहाँ पर सपोर्ट की बात करें तो ये रिस्पेक्टिव सपोर्ट्स होंगे इसके। यहाँ पर आप देखिए लगभग तैंतालीस हजार पाँच सौ, इसके अलावा तैंतालीस हजार दो सौ और ये, ठीक है, बट यहाँ पर लग नहीं रहा ये सपोर्ट को तोड़ेगा, यहाँ से बाउंस बैक नजर आता है और निफ्टी IT, निफ्टी बैंक में कल से शायद दोबारा एक रैली होती हुई नजर आ सकती है। इसके अलावा निफ्टी फार्मा की बात करें तो निफ्टी फार्मा भी आप यहाँ पर देख सकते हैं ऑल टाइम हाई पे यहाँ पर चलता हुआ नजर आ रहा है। बहुत टाइम पहले जब यहाँ पर ये इंडेक्स था मैंने आपको बताया था निफ्टी फार्मा दोबारा बाउंस बैक करेगा और निफ्टी फार्मा यहाँ पर ऑल टाइम हाई को निकाल चुका है। यहाँ से थोड़ी बहुत अगर गिरावट हुई हो, हो सकती है थोड़ी बहुत, बट वो एक मौका रहेगा खरीदने का। क्यों? क्योंकि निफ्टी फार्मा दोबारा ऊपर जाता हुआ दिखाई दे रहा है। निफ्टी फार्मा के जितने स्टॉक्स हैं उनके रिजल्ट भी अच्छे खासे आते हुए दिखाई दे रहे हैं, तो थोड़ा सा ध्यान दीजिए। निफ्टी ऑटो की बात करें, नंबर अच्छे आ रहे हैं, ठीक है, बट गाइडेंस थोड़ी बहुत यहाँ पर लो आ रही है, इस वजह से थोड़ी बहुत गिरावट दिखाई दे रही है, बट बहुत सारे स्टॉक्स हैं जो यहाँ पर हमेशा परफॉर्म करेंगे ही करेंगे, तो यहाँ से शायद एक बाउंस बैक आता हुआ दिखाई दे सकता है। स्टिल यहाँ पर पंद्रह हजार तीन सौ रुपए के आसपास का एक स्टॉप लॉस लगा के ही काम करना है, क्योंकि ऑलरेडी निफ्टी ऑटो बहुत ज्यादा यहाँ पर चलता हुआ नजर आया है। इसके अलावा निफ्टी मेटल की बात करें तो मेटल सही है, सही चलता हुआ नजर आ रहा है, बट स्टिल यहाँ पर कुछ स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन है जो कंपनी स्टील के प्रोडक्ट्स बनाती है, ठीक है, वो यहाँ पर चलते हुए नजर आ रहे हैं। अदरवाइज टाटा स्टील या दूसरे स्टॉक्स देखोगे वो यहाँ पर कुछ खास यहाँ पर काम नहीं कर रहे हैं, और मेटल स्टॉक्स यहाँ पर देखोगे इस वजह से यहाँ पर ऑल टाइम हाई पे यहाँ पर चल रहा है। बाकी वेदांता वगैरह देखोगे तो आपको पता चलेगा गिरते हुए नजर आ रहे हैं। तो ये पूरा का पूरा एनालिसिस है, ओके, कि मार्केट अच्छी है, थोड़ी बहुत गिरावट हो सकती है, जैसे यूएस मार्केट दोबारा रिकवर करेगी हमारे मार्केट भागेंगे और अच्छे शेयरों में रहोगे तो याद रखिए टू एक्स, थ्री एक्स, चार फोर एक्स यहाँ पर रिटर्न बनते हुए नजर आएंगे।
बाकी बैंक सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है। अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करो, ऐसे स्टॉक्स जानने हैं तो हमारा WhatsApp group यहाँ पर ज्वाइन करो, एज वेल एज इन नंबरों पर नोट करके को यहाँ पर कोर्स और हमारे साथ काम करो तो यहाँ पर और बढ़िया आपको गाइडेंस मिलती हुई नजर आएगी। So thank you so much, God bless.